आज हम आपके लिए लेकर आए हैं गुजरात का एक मशहूर स्ट्रीट फूड घुरघुरा। इसको मैंने दो स्टाइल में बनाया है, एक मेरा स्टाइल और एक गुजरात का। तो आइए देखते हैं इसकी रेसिपी। सबसे पहले एक बर्तन में हम एक कप मैदा लेंगे। इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच अजवाइन और एक चौथाई चम्मच नमक। इसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच मोयन के लिए घी और इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। इसमें मोयन देना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये खस्ता नहीं बनेंगी और वो स्वाद भी नहीं आएगा जो हमें चाहिए। तो इसे अच्छे से मोयन दे के मल लेंगे ताकि मोयन अच्छे से मिक्स हो जाए पूरे आटे में। और देखिए ये बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम डालेंगे इसमें पानी और इसे एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। तो पानी का इस्तेमाल थोड़ा थोड़ा करिएगा ताकि आटा गीला ना हो जाए हमारा। और देखिए डो हमारा तैयार हो गया है। इसको हमने अच्छे से मल के ले लिया है। अब हम इसे देंगे रेस्ट। तो अच्छे से एक बार गूँथने के बाद हम इसको देंगे आधे घंटे का रेस्ट। गीले कपड़े से ढक कर रखेंगे ताकि ये सूखे नहीं और आराम से रेस्ट कर पाए। तब तक तैयार करते हैं इसकी फिलिंग। तो यहाँ पे हमने दो आलू लिए हैं मीडियम साइज़ के, इन्हें हम काट लेंगे। आप मैश कर सकते हैं, कद्दूकस कर सकते हैं। चार बड़े चम्मच मटर लिया है हमने। इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। आप हाथ भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे हमने किया है यहाँ पे। तो हाथ से इस आलू को और मटर को अच्छे से मैश कर लेंगे। मैश करने के बाद इसमें मैं डाला नमक एक चौथाई चम्मच, हल्दी पाउडर एक चौथाई चम्मच, आमचूर पाउडर एक चौथाई चम्मच और गरम मसाला एक छोटे चम्मच गरम मसाला। आप यहाँ पे पाव भाजी मसाला भी यूज़ कर सकते हैं, उसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। तो इन्हें हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे कुछ इस तरीके से। मटर को दबा दबा के बिल्कुल सॉफ्ट कर लेंगे। हरी मिर्ची डाली हमने, दो ली है, बारीक काट के इसे मिला लेंगे। यहाँ पे आप लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। तो हमने फिलिंग करके साइड में कर ली है और आटा हमारा बिल्कुल सेट हो चुका है। कपड़ा हटाकर अब हम इसको सेंटर शेप देंगे और इसकी छोटी छोटी सी पेड़े काट लेंगे। ज़्यादा बड़े पेड़े मत काटिएगा, जितना हम कचौड़ियों के लिए बनाते हैं उतनी ही छोटी सी पेड़े काटिएगा। तो हमने यहाँ सारे पेड़े काट लिए हैं, इन्हें हम ढक देंगे फिर से कपड़े से ताकि ये सूखे नहीं। और एक एक करके अब हम इसके पूड़ी बनाएंगे। तो देखिए हमने एक पेड़ा लिया है, इसको हम बिल्कुल पूड़ी का शेप देंगे, ना ज़्यादा बड़ा ना ज़्यादा छोटा।
मोटाई भी बहुत कम और बहुत ज़्यादा भी नहीं, जितना वीडियो में देख रहे हैं इतनी मोटाई रखिएगा इसकी। और अब हम करेंगे इसमें फिलिंग भरेंगे। तो हमने यहाँ पे अपना पूड़ी ले ली है, इसमें जो फिलिंग तैयार की थी वो ले ली है और इसको अच्छे से फिल करके साइड में पानी लगा के सील कर देंगे। पानी से ही अच्छे से चिपक जाएगा तो खुलने का डर नहीं रहेगा। और हमने यहाँ पे इसे सील कर दिया है। सेम प्रोसेस है जैसे हम गुजिया बनाते हैं वैसे इसे सील भी करना है हमें और साइड में डिज़ाइन भी देनी है। तो इस तरीके से इसे हम राउंड करके पहले आगे पतला करेंगे, फिर राउंड करेंगे, फिर पतला करेंगे, फिर राउंड करेंगे। इसी तरह से अपना घुरघुरा हम तैयार कर लेंगे। और ये देखिए हम एंड में पहुंच गए हैं। तो एंड में फोल्ड करके और उसी में सील कर देंगे, काटे वाटेंगे नहीं। एक मेरा स्टाइल है, इसे हम दो पूड़ियाँ लेंगे और बीच में फिलिंग भरेंगे, साइड में पानी लगा के दूसरी पूड़ी को ऊपर से कवर करेंगे और साइड में वैसे ही डिज़ाइन बनाएंगे जैसे हमने पहले बनाई थी। साइज़ सिर्फ देखने में ही फ़र्क है, बाकी टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं है। तो चाहे आप ऐसे बनाएं चाहे वैसे बनाएं, स्वाद दोनों का ऐसे ही आएगा, बहुत टेस्टी। और इस तरीके से हम इसे पूरे सा सील कर लेंगे अच्छे से, सारे ऐसे बना लेंगे। अगर आपसे डिज़ाइन नहीं बनती है तो आप एक फोक की सहायता से साइड को प्रेस करते हुए ऐसी डिज़ाइन भी बना सकते हैं, या फिर मार्केट में इसके मोल्ड भी आते हैं, आप वो यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए ये एक फोक की डिज़ाइन है, आप चाहे ऐसे बना लें, ये भी इजी है और ये भी सील नहीं खोलेगा आपकी। तो इस तरह से कांटे की सहायता से, मैंने इसमें कोई सूखा आटा नहीं लगाया है क्योंकि इसमें मोयन बहुत था तो ये चिपक नहीं रहा है। अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप कर सकते हैं। तो ये तैयार है। अब हम करेंगे डीप फ्राई इन्हें। तो तेल हमारा अच्छा गर्म है, अब हम डालेंगे एक एक करके अपने घुरघुरे। ध्यान रखिए उतने ही एक बार में डालिए जितना कि आप आराम से पलट सकें। मैंने यहाँ पे चार डाले हैं और देखिए अच्छे से पक रहे हैं। इन्हें पलट लेंगे और गोल्डन ब्राउन होने पर इन्हें निकाल लेंगे। तो पलट के ऐसे हम दोनों साइड पे इस तरह कलर आने तक पकाएंगे। कलर भी अच्छा आ गया है, अब इसे निकाल लेंगे। दूसरा बैच भी ऐसे ही तलेंगे हम लोग। और ज़्यादा गर्म ना हो ये ध्यान रखिएगा।
इसको निकालने के बाद उसी कढ़ाई में हमने थोड़ा प्याज डाला है, चार बड़े चम्मच, मिर्ची दो हैं, टमाटर है एक, बारीक कटा हुआ, साइज़ मैंने बारीक काट के लिए हैं। शिमला मिर्च डाल देंगे, एक मीडियम साइज़ की थी, फुल काट के महीन डाली है हमने। और गाजर एक है पूरी, इसको भी हमने बारीक बारीक काट लिया है। इन सबको हम अच्छे चला लेंगे। एक तो चम्मच हल्दी डाली है, एक तो चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच आमचूर पाउडर। यहाँ हमने पाव भाजी मसाला डाला है, एक बड़ा चम्मच, और नमक आपके स्वाद अनुसार है। इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। फिर जो हमारे मटर बच गए थे वो हम इसमें डाल देंगे और इन सबको अच्छे से मिला के पकाएंगे। आधे कप करीब पानी डाल दिया हमने ताकि थोड़ा लिक्विड लिक्विड सा बन सके। तो इसे हम पाँच से दस मिनट तक पकाएंगे। उसके बाद हमने डाला है इसमें हरी चटनी ताकि थोड़ी स्पाइसी हो सके ये। और ये बन के तैयार है। अब हम लगाते हैं अपने घुरघुरे, जैसे कि स्ट्रीट में मिलते हैं। तो हमने एक प्लेट में तीन घुरघुरे लिए हैं, इनको हम बीच से फोड़ देंगे। बेसिकली हमको इनकी चाट तैयार करनी है, तो इन्हें हम बीच से फोड़ देंगे और इसके ऊपर डालेंगे हम दही। ये सादा दही है, अच्छे से डाल देंगे। इसमें कोई कंजूसी मत करिएगा, जितना ही दही चटनी सब पड़ी होगी उतना ही टेस्ट बढ़ जाएगा। एक हरी मिर्च ली है, एक छोटा चम्मच प्याज लिया है, धनिया ली है बहुत थोड़ी सी, ये इमली चटनी ली है हमने इसमें, हरी चटनी ली है, ये सब एक छोटे चम्मच ली है। दही बस ज़्यादा लिया है चार चम्मच। और हमने यहाँ पे सेव लिए हैं, ये बारीक वाले सेव हैं, आपको किसी भी दुकान में मिल जाएंगे आराम से। और ये तैयार है हमारा स्ट्रीट फूड घुरघुरा। सेकेंड वर्जन जो मेरा वर्जन है, हमने इनको ले लिया है और इसे भी बीच से फोड़ देंगे। सारा प्रोसेस सेम है, जो हमने मटर बनाए हैं खाली उसका ही अंतर है। तो अब हम डालेंगे इसमें मटर जो हमने तैयार की थी। मटर को हम अच्छे से डालेंगे। आप यकीन मानिए इस तरीके से ये और भी टेस्टी हो जाती है। मटर के बाद हम देंगे दही। आप जितना दही खाना चाहते हैं वैसे डाल सकते हैं। दही के बाद खट्टी मीठी चटनी, तो ये इमली की चटनी है, ये हरी चटनी डाल देंगे इसके ऊपर, धनिया, प्याज।
आप चाहें तो इस पर चाट मसाला डाल सकते हैं, ज़ीरा पाउडर डाल सकते हैं, पर ये ऐसे ही बहुत टेस्टी लगती है तो मैंने थोड़ा सिंपल ही रखा है। और मैं डाला इस पर सेव, तो ये भी बन के तैयार है। तो देखिए बन के तैयार है दोनों तरीके के हमारे घुरघुरे। आप चाहे सिंपल वाला वर्जन बनाएं चाहे मटर वाला बनाएं, दोनों ही टेस्टी हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है, चैनल को मेरे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि मेरे आने वाली लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। और आप चाहें तो मुझे इंस्टा पे भी डीएम कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। Thank you for watching my recipe. I hope you enjoy.